हाई गईज, मैं एंजली, आपका स्वागत करती हूँ, एस्पियल है चानल पर दोस्तों करवाचूत के इस पाउन उसर पर मैं महिलाओ के लिए एक मेकप टिप्स लेकर आई हूँ करवाचूत का तेवार महिलाओ के लिए बहुत खास होता है इस तेवार में दिन भर उपास रहकार अपने पती के लंबे उम्रे के लिए व्रत करती है महिलाओ तेवार पर कुछ पेसल, कुछ हट कर दिखना चाहती है तो इसलिए मैंने एक छोटा सम मेकप टिप्स लेकर आई हूँ तो चलिए, हम बताते हैं आपको की वह मेकप किस तरह से करना है प्राट करते है मेकप, फेस क्रीम यूच करती है वह ले लीजिए थोड़ी उसमें 他们 já ग्लैम अप हांडेशन क्रीम यूच कर सकती है आप तो इसे फेस पर इस तरह से फेस पर पूरा इस तरह से कवर कर लीजिए उसके बाद कान भी कवर करना है जिसे आपको मेक अप के बाद में कान कुछ अलग से नजर ना आए एक अप स्टीक ये है इसे हम टैप करेंगे फेस पर इसको ओटोबर से भी टैप कर लेते हैं के सहारे से कवर कर लेते हैं पुरे स्कीन पर फैला देते हैं पैंकेक लगाए इसके बाद आप डेली उज के लिए जो पावडर यूज करते हैं पॉंड्स पावडर वो ले लीजिए थोड़ा फेस को कवर कर लेता है और फेस पर जो भी हो मुहासों के डाग धब्बे सबको छुपा देता हैं देखो देखी किस तरह से पूरा कवर कर लेता है मेकप और यह दस से बारा घंटे जसके तस रहता है कभी आपका मेकप उतरता नहीं है जब तक आप इसे उतारोगे नहीं तब तक इसे यह उत्रेंगा नहीं आपके फेस काजल लगाना है आखों में इसे अपन पेंसिल लगा सकते है या फिर थोड़ा हलका काजल लगा ले तो मैं रेड लिविस्टिक लगा रही हूं कि यह मेरे साड़ी से मैच हो रहा है इस तरह से कर लिजिए ओट को दबा दीजिए ताकि वह अपने आप पूरे ओटों में लग चुका होंगा उसके बाद आपको पलकों में जो आइज सेड़ लगाते है लेकिन आपको एक फेस्टिवेल मेक अप है इसलिए सिंपल मेक अप करना है लिविस्टिक को थोड़ा उगली में लगा लीजिए देखिए इस तरह से और उस उगली को पलकों पर से आइस सेड़ जिस जगा पर लगते हैं उस जगह घुमा लीजिए यह होगे आपका मेकप लिखिए मेकप पूरा क्लीन हो चुका है अब यह अच्छी तरह से सैट हो चुका है यह हैरस्टेल करना रखना चाहती है तो यह अच्छी लग रही है लग रही है कुछ अलग हटके लुक आ रहा है तो अब इस हैरस्टेल को भी अपना सकते हैं बीच से मांग निकाल लीजिए हैरस्टेल हो गई कि अगर आपके बाल लंबे हैं चोटी कुछ कर बजरा लगा सकते हैं आप ऐसे देखिए यह भी कुछ अलग लुक देख रहा है या फिर आप बन बना सकती है जो आपको अच्छा लगे आप वो हैरस्टेल कर सकते हैं तो यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हम फिर मिलेंगे दोस्तो अपने नेक्स्ट टूडियो में तब तक के लिए बाइबाइब